इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे पुर्तगाल T10 के दोस्तों आज के होने वाले मैच नंबर 2 के बारे में। दोस्तों आज का मैच नंबर 2 FRD और दोस्तों CK team के बीच खेला जाएगा। यह मैच दोस्तों ध्यान रखिएगा रात के 10 बजे से स्टार्ट होगा, ठीक ना। अब इस वीडियो में दोस्तों आपको इस मैच से रिलेटेड सबसे पहले सभी प्लेयर का स्टैट्स, सेकेंड सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों सभी प्लेयर का दोस्तों टूर्नामेंट में कैसा परफॉर्मेंस रहा है वो तो है ही। जब दोस्तों लास्ट टाइम दोनों टीम दोस्तों आपस में खेली थी तो किस प्लेयर ने कैसा परफॉर्म किया है, ये चीज़ आपको कॉम्बिनेशन बनाने में ना बहुत हेल्प करेगा और वीडियो को समझने में। तो दोस्तों यदि आप लोग इस मैच में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, ठीक ना, और वीडियो को दोस्तों समझिएगा, फिर कॉम्बिनेशन बनाइएगा और फिर इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। और जो भी दोस्तों मैंने टीम दिया है उस टीम में टॉस को ध्यान में रखते हुए कोई भी चेंजेस करना होगा या कोई प्लेयर नहीं खेलते हैं तो फाइनल कॉम्बिनेशन में आपको फिर से अपडेट करके टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, ठीक ना। तो आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों कॉमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कॉमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दें, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। अब बात करें दोस्तों हम लोग FRD और दोस्तों CK के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आइएगा तो दोस्तों आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा एरुपो, जो दोस्तों सभी मैच में ओपन बैटिंग करने आते हैं और ओवरऑल टूर्नामेंट में इन्होंने काफ़ी अच्छा बैटिंग भी किया है। अभी तक देखें तो इन्होंने 8 मैच खेला है टूर्नामेंट में, जिसमें दोस्तों आपको 34 के एवरेज से आपको फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं, जो काफ़ी अच्छा होता है। और एक और एडवांटेज है दोस्तों, इन्होंने जो लास्ट मैच खेला था दोस्तों CK के अगेंस्ट, उसमें बैटिंग से 58 रन स्कोर भी किए थे। तो that's why दोस्तों मैं इनको पिक कर रहा हूँ। अब सेकेंड ऑप्शन आपको बी हार्डली का मिलेगा, 19% सिलेक्शन है, लेकिन यार इतना भी गंदा प्लेयर नहीं है, परफॉर्मेंस इन्होंने भी अच्छा किया है। इन्होंने भी 8 मैच खेला है टूर्नामेंट में, जिसमें आपको 34 के एवरेज से फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं। That means एक मैच में करीब करीब आपको 34 फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं। हाँ, इनका बस एक माइनस आप पॉइंट वो ले सकते हो, इन्होंने दोस्तों जो लास्ट मैच CK team के अगेंस्ट खेला था उसमें दोस्तों बॉलिंग से 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए थे, बट विकेट नहीं ले पाए थे, ठीक ना। और एक और चीज़ मैं बता दूं दोस्तों, बी हार्डली को एज अ बैट्समैन आपको बिल्कुल भी नहीं सोचना है, ये बंदा आपको सभी मैच में 2-2 ओवर का बॉलिंग करेगा। तो यदि आप एज अ बॉलर इन्हें रखना चाहते हो डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। थर्ड ऑप्शन आपको एन इस्लाम का मिलेगा, जिनका 81% सिलेक्शन है, लेकिन परफॉर्मेंस यार उतना ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है जितना इनका सिलेक्शन है। आप खुद देखो अभी तक इन्होंने 8 मैच खेला है टूर्नामेंट में, जिसमें मात्र आपको 26 के एवरेज से फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं। That means एक मैच में करीब करीब आपको 26 फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं।
और इन्होंने जो last head to head match खेला है CK team के अगेंस्ट, उसमें भी बैटिंग से सिर्फ 6 रन स्कोर किए थे। तो इसी वजह से दोस्तों मैं क्या हूँ कि यहाँ पे रिस्क ले रहा हूँ, एन इस्लाम को ना लेके बी हार्डली को ले रहा हूँ। आपको इस्लाम रखना हो तो आप रख सकते हो, स्पेशली जब बैटिंग फर्स्ट करे FRD की टीम तब ज़्यादा प्रेफरेंस कीजिएगा। अब बात करें बैटिंग सेक्शन, तो बैटिंग सेक्शन में आर बिस्मारम ये तो आपके सभी टीम में होने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है और बहुत ही कमाल के फॉर्म में चल रहे हैं, इसलिए और भी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। सभी मैच में 2-2 ओवर का बॉलिंग करेंगे, साथ ही साथ आपको 3 नंबर नहीं तो 2 नंबर पे आके बैटिंग प्रोवाइड कर रहे हैं। फिर नीचे आएगा एस हुसैन, जो एज अ बॉलर आपको टीम में ट्राई करना है, सभी मैच में 2-2 ओवर का बॉलिंग करेंगे और बॉलिंग से इनका भी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा है। और इन्होंने जो लास्ट मैच खेला है CK team के अगेंस्ट, उसमें भी आपको 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग करके 2 विकेट प्रोवाइड भी किए हैं। फिर नीचे दोस्तों आपको ए अदनान का ऑप्शन मिलेगा। अदनान का दोस्तों परफॉर्मेंस देखें तो हिट एंड मिस टाइप का रहा है, ठीक ना, बहुत अच्छा इनका परफॉर्मेंस नहीं रहा है। और स्पेशली बैटिंग से तो सच बोलूँ तो सिर्फ एक ही मैच में स्कोर किए, सभी मैच में फ्लॉप रहे। लेकिन एडवांटेज क्या है दोस्तों, और इनका सिलेक्शन भी बहुत ज़्यादा हाई है, तो एडवांटेज मेरे को यही दिख रहा है कि सिलेक्शन हाई है और सेकेंड आपको 1 से 2 ओवर बॉलिंग कर रहे हैं। जो इन्होंने लास्ट मैच खेला था FRD team के अगेंस्ट, उसमें आपको 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए थे, विकेट नहीं मिल पाया था बट 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए थे। तो इसी वजह से मैं इनको टीम में रख रहा हूँ। लेकिन यदि नीचे से गुरुजंदर खेलता है तो आप दोस्तों GL में चाहो तो ए अंदान के जगह इन पे भी रिस्क ले सकते हो, ठीक ना। सिलेक्शन बहुत कम है इसका, इसलिए क्योंकि ये लास्ट 3-4 मैच से खेल नहीं रहे, तो इसलिए जनता इनको नहीं देख रही है। बट यदि खेलता है तो GL में आप कंसीडर कर सकते हो। नीचे एस एब्रो को आपको टीम में ट्राई करना नहीं है, ठीक ना। नीचे से और भी कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो उनका अपडेट मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। अब बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन, तो ऑलराउंडर सेक्शन में दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा अदानी, जो आपके सभी टीम में होने चाहिए और इस मैच के दोस्तों बेस्ट ऑप्शन है जिन्हें आप कैप्टन कर सकते हो। ओपन बैटिंग करेंगे, साथ ही साथ आपको 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग करके देंगे और टूर्नामेंट का भी परफॉर्मेंस दोस्तों बहुत ही बेहतरीन रहा है। और इन्होंने दोस्तों जो last head to head match भी खेला था FRD team के अगेंस्ट, उसमें भी बैटिंग से 41 रन स्कोर किए थे। नीचे दोस्तों आपको एम सिंह का ऑप्शन मिलेगा। एम सिंह का भी दोस्तों देखो परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा है, ध्यान रखना इस प्लेयर पे, ठीक ना। ये भी एक कैप्टन बीसी का अच्छा ऑप्शन है, ये भी ओपन बैटिंग करने आएगा और साथ ही साथ आपको 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग करके देगा। और इनका परफॉर्मेंस देखे तो देखो बॉलिंग से तो अच्छा रहा है। सबसे बड़ा मेरे को एडवांटेज क्या लगता है ना कि ये बंदा कम बॉल खेलता है और दोस्तों मैक्सिमम स्कोर करके जाता है। फिर नीचे आइएगा दोस्तों तो आपको आर कुमार का ऑप्शन मिलेगा। आर कुमार का दोस्तों उतना अच्छा तो परफॉर्मेंस नहीं रहा है, लेकिन देखो एक चीज़ मैं एडवांटेज बोलता आता हूँ इनका, जब भी बंदा विकेट लेता है ना गुच्छे में विकेट लेता है, एक मैच में 3 विकेट 4 विकेट लेके जाएगा, इस तरह का ये बॉलर है। 18% सिलेक्शन जा रहा है, ध्यान रखिएगा दोस्तों इस प्लेयर पे, ठीक ना। आपके लिए ट्रम्प कार्ड प्लेयर बन सकता है और GL में तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, खेल जाए तो।
फिर नीचे आएगा आई राना का ऑप्शन मिलेगा। रिसेंट मैचों में बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस रहा है आई राना का। अब टोटल ओवरऑल देखें तो 8 मैच खेले जिसमें आपको 6 विकेट प्रोवाइड किए अभी तक टूर्नामेंट में। जो इन्होंने लास्ट मैच खेला था CK team के अगेंस्ट, उसमें भी 2 ओवर बॉलिंग किए थे बट विकेट नहीं मिला था। आप ट्राई करना चाहते हो दोस्तों बॉलिंग फर्स्ट में ट्राई कर सकते हो, ख़राब ऑप्शन नहीं है। वही है थोड़ा सा लास्ट 3 मैच देखोगे तो उतना खास नहीं गया है। फिर नीचे दोस्तों एम आसद, सेम दोस्तों इनका भी वही प्रॉब्लम रहा है। आप इनका मैं आपको इनका परफॉर्मेंस बताता हूँ। स्टार्टिंग के 3 मैचों में दोस्तों एम आसद ने 111 रन स्कोर किया। जो लास्ट इन्होंने 3 मैच खेला है उसमें सिर्फ और सिर्फ आपको ये दोस्तों 11 रन स्कोर किए। तो आप इनका परफॉर्मेंस का डिफरेंस देख सकते हो कि स्टार्टिंग के मैच में और अभी कैसा रहा है। खिलाड़ी अच्छा है, वही है थोड़ा सा फॉर्म से जूझ रहे हैं। फिर नीचे आएगा दोस्तों एम मॉल, यदि खेल जाए ना ये बंदा आंख बंद करियो और टीम में रख लियो, कैप्टन बीसी भी कर लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आउटस्टैंडिंग प्लेयर है, इस टूर्नामेंट में सिर्फ 2 मैच खेले और दोनों मैच में दोस्तों तहलका मचा के गए थे, तो इस प्लेयर पे ध्यान रखिएगा यदि खेलता है तो। नीचे से मैं आई खान को अभी रख रहा हूँ, लेकिन देखो आई खान का सिलेक्शन हाई है, आप चाहो ना तो इस पर रिस्क ले सकते हो क्योंकि बंदे का कुछ खास परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा नहीं रहा है। रिसेंट मैचों में इन्होंने देखो तो कुछ खास नहीं किया है। बस मेरे को एक ही एडवांटेज लग रहा है, जो इन्होंने लास्ट मैच खेला था CK team के अगेंस्ट, उसमें बैटिंग से 41 रन स्कोर किए थे और अदर इन्होंने जितना भी मैच खेला है ना इस टूर्नामेंट में दोस्तों 10 रन भी स्कोर नहीं कर पाए। डिफरेंस आप देख सकते हो, हेड टू हेड में अच्छा परफॉर्मेंस है लेकिन अदर मैच में बहुत घटिया परफॉर्मेंस रहा है। तो इनके जगह ऊपर से एम मॉल खेले तो इनको रख लेना, यदि आर कुमार खेले तो इनको रख लेना, यदि दोनों में से कोई नहीं खेले तो आप दोस्तों आई राना को रख लेना, ठीक ना। फिर नीचे दोस्तों एम सिंह का ऑप्शन मिलेगा, एवरेज सा परफॉर्मेंस रहा है। नीचे दोस्तों यदि और कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो मैं उनका अपडेट आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। अब बात करें बॉलिंग सेक्शन, तो बॉलिंग सेक्शन में टी मोहम्मद को सबसे पहले पिक कर लो। वाई टी मोहम्मद? क्योंकि दोस्तों इस टूर्नामेंट के सबसे हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर है, तो that's why आपके टीम में तो होने ही चाहिए। फिर नीचे आएगा दोस्तों राहुल। राहुल भी दोस्तों लास्ट देखो तो 2-3 मैच से ये खेल नहीं रहा है, ठीक ना। टूर्नामेंट में बंदे ने सिर्फ 2 मैच खेला है और उस 2 मैच में आपको 5 विकेट प्रोवाइड कर दिया है। ध्यान रखना दोस्तों, मैं अभी इन्हें टीम में रख रहा हूँ, यदि नहीं खेलता है तो इनके जगह जैसा मैंने इधर से बताया, जो भी मैंने ऑप्शन दिया है, चाहे दोस्तों एम आरशद हो गए, आई राना हो गए, आप ये सब प्लेयर को टीम में पिक कर लोगे। यदि राहुल खेलते हैं तो इनको तो आपको टीम में रखना है, ठीक ना। बहुत अच्छा इनका परफॉर्मेंस रहा है। यदि आप ऐसे कोई प्लेटफॉर्म पे खेलते हो जहाँ पे दोस्तों क्या है कि 3 बॉलर रखना कंपलसरी होता है, वहाँ पे आप क्या करना है, नीचे से डी जॉसन को टीम में रख लेना। That means कोई भी बॉलर खेले ना, देखो कोई खास ऑप्शन है नहीं, जो भी बॉलर खेल जाए आप दोस्तों 3 बॉलर को पिक कर लेना, ठीक ना। बस ध्यान रखना टी मोहम्मद आपके टीम में होने चाहिए।
अब बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड हम लोग कैप्टन बीसी ऑप्शन। दोस्तों सिंपल बताऊं तो देखो ए अदनान और दोस्तों इधर से आर विश्वकर्मा, ये बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन बीसी के लिए। लेकिन मैं थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूं और मैं दोस्तों वाइस कैप्टन एम सिंह को किया हूं। यदि आपको सेफ जाना हो तो दोस्तों आप ध्यान रखना, आप कर सकते हो, सेफ जा सकते हो, लेकिन थोड़ा रिस्क ले सकते हो तो एम सिंह खराब ऑप्शन नहीं रहेगा। और जीएल में दोस्तों आप लोग क्या करना, जीएल में एक कम्बिनेशन में टी मोहम्मद को as a vice captain try कर सकते हो। अभी के लिए दोस्तों आप लोग इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए। टॉस के बाद दोस्तों इस टीम में टॉस को ध्यान में रखते हुए, प्लेइंग 11 को ध्यान में रखते हुए कोई भी चेंजेस करना होगा तो फाइनल कॉम्बिनेशन में फिर से अपडेट करके टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, ठीक ना। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट T10 के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.